आज हम शुरू करते हैं आपकी worksheet नंबर 105 ठीक है? ये आपकी मैथ्स की worksheet है, इसे पहले आप लोग लेबल कर लेंगे, क्लास डाल देंगे, अपनी डेट, नाम, टीचर का नाम, सारी चीज़ें आप लोग लिख लेंगे। आज हम लोग क्या पढ़ेंगे, चलिए देखते हैं। आज हम पढ़ेंगे चपाती चार्ट, ठीक है? अभी चपाती चार्ट किसे कहा जाता है, देखिए यहाँ पे आपको बोल रहे हैं चपाती चार्ट, इसको हम लोग पाई चार्ट बोलते हैं, ठीक है? चलिए देखते हैं यहाँ क्या लिखा है, क्योंकि ये रोटी जैसे शेप का ही होता है ना, गोल बिल्कुल, इसीलिए बोलते हैं चपाती चार्ट। लिखा है, एक दिन नेहा और मनीष अपनी कॉपी में गोल गोल आकृति बनाकर एक दूसरे से कुछ बातें कर रहे थे। तभी चेतन वहाँ आता है और उसने पूछा कि तुम ये क्या बना रहे हो? नेहा ने बताया, ये है चपाती चार्ट। चेतन ने कहा, अरे हाँ, ये है तो चपाती जैसा गोल गोल ही, लेकिन इससे क्या करते हैं? अब देखो दो बच्चे खेल रहे हैं, एक नेहा और एक मनीष, वो अपनी कॉपी पे ऐसे सर्कल बना बना के कुछ खेल रहे हैं, कुछ बातें कर रहे हैं, ठीक है। अब उनका तीसरा दोस्त चेतन आता है, वो कहता है तुम लोग क्या कर रहे हो? तो वो क्या कहते हैं, हम लोग चपाती चाट बना रहे हैं। तो वो कहता है अरे हाँ, ये तो है तो चपाती की तरह ही गोल गोल, लेकिन इससे क्या होता है? तो मनीष ने कहा इससे हमें कई तरह की जानकारी मिलती है। हमारी चपाती चाट को ध्यान से देखो, ये पूरा गोल हमारी कक्षा के सारे बच्चों को दर्शा रहा है, यानी कि गोला जो है हमारी क्लास के सारे बच्चों को दर्शा रहा है। इसमें एक रंग लड़कों के लिए है और दूसरा रंग लड़कियों के लिए। तो अब देखिए यहाँ लिखा है ना, ये नीला रंग लड़कियों के लिए है, ये गुलाबी रंग लड़कों के लिए। चेतन ने कहा इसमें तो आधे यानी भाग में एक रंग है और आधे भाग में दूसरा रंग है, इसका मतलब तुम्हारी कक्षा में लड़कियों और लड़कियों की संख्या बराबर है। तो बिल्कुल, अगर ऐसा दो बराबर भागों में बटा है, इसका मतलब अगर उसकी क्लास में तीस लड़के हैं तो तीस ही लड़कियां भी हैं, ठीक है। तो अब क्या बोला, अब चेतन ने अपनी कक्षा का चार्ट बनाया। अब उसने अपनी कक्षा का चार्ट बनाया तो अब आप देख सकते हैं कि गुलाबी वाले लड़के यानी उसके कक्षा में लड़के ज़्यादा हैं और लड़कियां कम हैं। तो अब यहाँ लिखा है आप इसे देखकर बताइए कि उसकी कक्षा में कितनी लड़कियां हैं। तो क्या लिखा, आधे से ज़्यादा लड़कियां हैं, ओ सॉरी आधे से कम लड़कियां हैं, और लिखा उसकी कक्षा में कितने लड़के हैं, तो आधे से ज़्यादा लड़के हैं, क्योंकि देखिए आधा ये होता, हम्म, अभी इतना ज़्यादा निकल रहा है ना, और आधे में ये इतना कम है, ठीक है। तो आधे से कम है लड़कियां और आधे से ज़्यादा है लड़के। कर लेंगे। अगला देखिए क्या लिखा है, एक कक्षा में एक कक्षा के बच्चों से पूछा गया कि वे बारिश में नहाना पसंद करते हैं, तो उनका चार्ट इस तरह से बनाया गया, जो बारिश में नहाना पसंद नहीं करते हम्म, वो हैं ये, और जो बारिश में नहाना पसंद करते हैं वो है ये, ठीक है। तो अब देखिए क्या लिखा है, कितने बच्चे बारिश में नहाना पसंद करते हैं। तो कितने बच्चे नहाना पसंद करते हैं आप बताइए, एक चौथाई। क्या आंसर लिखेंगे, एक चौथाई, क्योंकि देखिए ये सिर्फ अब इसको हम चार हिस्सों में बांटे तो ऐसे चार हिस्सों में बटेगा तो तीन हिस्से तो ये होगा, तो ये एक चौथाई हिस्सा बचा, तो सिर्फ आपका इसका आंसर लिखेंगे कि एक चौथाई, चार हिस्से में से सिर्फ एक हिस्से बच्चे ऐसे हैं जो बारिश में नहाना पसंद करते हैं, ठीक है। अब कितने बच्चे ऐसे जो बारिश में नहाना पसंद नहीं करते, वो हैं तीन चौथाई, क्योंकि देखिए ये एक चौथाई, दो चौथाई, तीन चौथाई, तो तीन चौथाई बच्चे जो है वो नहाना पसंद नहीं करते हैं, ठीक है। वैसे ये चार्ट उल्टा बनाया है, वरना तो सबको नहाना पसंद है बारिश में, है ना। चलिए कोई बात नहीं, तो आप इस पर टिक लगा लेंगे। अब यहाँ आपका अगला क्वेश्चन है, देखिए क्या डियर बच-, डियर स्टूडेंट्स या डियर चिल्ड्रंस यानी हेलो प्यारे बच्चों, यहाँ लिखा है डू you know, क्या आप जानते हैं the world science day for peace and development, यानी दुनिया में साइंस दिवस, विज्ञान दिवस शांति और तरक्की के लिए सेलिब्रेट किया जाता है। इस सेलिब्रेटेड वर्ल्ड वाइड यानी पूरे विश्व लेवल पे on the ten November every year, हर साल 10 नवंबर को मनाया जाता है। World Science Day was proclaimed by the United Nation Education Scientific and Culture Organization. इसको किसने बनाया है? U N E S C O, इन्होंने बनाया है 2001 में। इसकी फुल फॉर्म यहाँ से ये आपकी फुल फॉर्म हो गई, ठीक है। Was celebrated for the first time 2002 और इन्होंने 2002 में सबसे पहले इसको सेलिब्रेट किया था। फॉर अ थीम फॉर 2020, अब 2020 का क्या थीम है? Science for and with society in dealing with the global COVID nineteen pandemic, यानी कि आपका चाहे दुनिया हो, चाहे विश्व हो, चाहे कुछ भी हो, चाहे आपकी सोसाइटी हो, हर कोई किस चीज़ को लड़ रहा है? कोरोना वायरस यानी कि कोविड नाइन्टीन पैंडेमिक से हर कोई लड़ रहा है, इसकी महामारी से। पैंडेमिक माने क्या होता है? महामारी। हम्म, तो अब आपके बाद यहाँ लिखा है आप अपने टीचर से मतलब पूछेंगे कि अगर आपको कोई चीज़ समझ में नहीं आ रही है तो वो आपकी हेल्प करे। उसके अलावा यहाँ आपके मम्मी पापा को कहा गया है कि बच्चों से चर्चा करें कि चपाती रोटी कौन-कौन से अनाज से बन सकती है, ठीक है। तो चपाती रोटी जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ आपके गेहूँ से ही बन सकती है, गेहूँ के अलावा और किसी से भी आपकी चपाती रोटी नहीं बन सकती। हाँ, मोटी रोटियाँ बन सकती हैं, जैसे आप गे-, क्या नाम है बाजरा की रोटी भी बना सकते हैं, वो मोटी होगी, वो चपाती नहीं होगी, ठीक है। ग-, बाजरा से बना सकते हैं और मैदे से भी पतली बन सकती है, ठीक है। और गेहूँ और मैदे दो से ही पतली बन सकती है, बाकी सबसे मोटी बनती है, चाहे आप बाजरे की बनाएं, चाहे आप उसकी मक्का की बनाएं, चाहे आप बेसन की रोटी बनाएं, ठीक है। उनसे ये भी पूछिए कि हम विभिन्न अनाज को मिलाकर भी चपाती बना सकते हैं। तो हाँ, हम मिक्स्ड, मिक्स्ड जो आटा होता है ना, मिक्स्ड ग्रेन, उससे भी रोटी बनाते हैं, लेकिन बेटा वो चपाती नहीं होती, वो थोड़ी सी थिक होती है, थोड़ी मतलब मोटी होती है वो, ठीक है।
अब यहाँ लिखा है, उन्होंने उन्हें ये बताइए कि अनाज को मिलाकर बनाई गई चपाती पौष्टिक होती है, यानी उससे जो बनाई जाती है ना रोटी, वो बहुत पौष्टिक होती है, बहुत ज़्यादा हेल्थी होती है। अगर आप उसको खाएंगे वो थोड़ा टेस्ट में अच्छी नहीं होती है, जितनी हमारी आटे की रोटी टेस्टी होती है उतनी टेस्टी वो नहीं होती है, लेकिन फिर भी वो बहुत हेल्थी होती है। मम्मा से कहिएगा उसमें मसाला डाल के बनाए, मसाला डाल के तो वो बहुत टेस्टी लगती है, ठीक है। चलिए तो आज की worksheet को हम लोग यहीं ख़त्म करते हैं। आज की वीडियो में बस इतने। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं करा है तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.